महाराष्ट्र के अंदर बड़े अच्छे संत हुए हैं। नामदेव जी के पिता और माता विट्ठल भगवान के पुजारी थे और विट्ठल भगवान को विष्णु का अवतार मानते हैं। नामदेव जी आठ दस वर्ष के बालक थे। माता पिता को किसी कामवश किसी रिश्तेदारी में जाना पड़ा। जाते समय अपने पुत्र नामदेव को घर पर छोड़ छोड़ के चले गए और कहा, बेटा विट्ठल भगवान को दूध पिलाकर, दूध का भोग लगाकर पीछे आहार करना। नामदेव जी ने कहा, ठीक है माता पिताजी, आप जाइए और मैं आपके बाद मैं पूरी पूजा करूंगा, पूरी सेवा करूंगा। जाते समय भी दो तीन बार कहा, कहीं बच्चा भूल ना जावे, ठाकुर जी को भोग ना लगे। जाते समय भी कहा, रे बेटा ध्यान सुन ले, कहीं ठाकुर जी को भोग ना लगावे। और बच्चे को माता पिता धमका भी देते हैं, करड़ा सख्त सख्ती से भी पेश आते हैं। कहा, बेटा देख ले, कहीं भगवान को भोग ना लगे तो ठीक नहीं रहेगी, परमात्मा रुष्ट हो जाएगा अपने से, बहुत आपत्तियां आ जाएंगी। नामदेव जी को और दृढ़ चिंता बन गई, अधिक चिंता बन गई कि माता पिता ने कहा है तो भोग अवश्य लगाऊंगा। तो माता पिता तो क्या करते थे, जैसे पत्थर की मूर्ति रखी हुई थी, दूध का कट नहा धो के दूध का कटोरा भर के भगवान की मूर्ति के सामने रख देते थे, आगे पर्दा लगा देते थे और कुछ देर के बाद उसको उठा करके शेष दूध में मिला लेते थे और फिर स्वयं उस भगवान के लगे हुए भोग को ग्रहण करते थे। नामदेव जी बच्चा था, उसने कभी ऐसी क्रिया की नहीं थी, ना उसको मालूम था। नामदेव जी ने को पता ये सुना, माता पिता से पता लगा, उन्होंने आदेश दिया कि भगवान को भोग लगाना है, दूध पिला के पीछे तूने भोजन खाना है। तो लड़के ने सुबह स्नान करके और विट्ठल भगवान की मूर्ति के सामने कटोरा दूध का भर के रख दिया और कहा, हे भगवान भोग लगाओ, हे भगवान दूध पीवो।
अब वो पत्थर कहाँ दूध पीवा था। अब बच्चे ने सोची कोई माँ माता पिता गुस्से होंगे और भगवान दूध पी नहीं रहा। हे परमात्मा, मैं बालक हूँ, आपका बच्चा हूँ, मुझे पूरी क्रिया का पता नहीं, आप कैसे दूध पीते हो, मेरे माता पिता मुझसे नाराज होंगे। हे भगवान, मुझ बालक से कोई गलती हो हो गई हो तो माफ करो प्रभु, आप दूध पान करो। अब वो दूध नहीं पिया, बच्चे ने भी आहार नहीं किया। नेक्स्ट डे सवेरे फिर नहाया धोया, स्वच्छ कपड़े पहने धो के, फिर दूध का कटोरा भर कर रख दिया ताजा, नहीं दूध पिया। बच्चे ने भी आहार नहीं किया। बालक था, एक दिन की भूख में निढाल हो गया, दूसरे दिन की भूख में और ज्यादा ही उसकी हालत कमजोर हो गई। तीसरे दिन उठा, फिर ऐसे ही प्रार्थना की, रोने लगा कि प्रभु मैं बालक हूँ, आपका बच्चा हूँ, मुझे पूर्ण क्रिया का पता नहीं, हे प्रभु मेरे माता पिता नाराज होंगे, मुझे कहेंगे कि तूने भगवान को भोग नहीं लगाया, और परमात्मा आप दूध पान नहीं करोगे, भोग नहीं लगाओगे तो आपका दास भी आहार नहीं करेगा। उस बच्चे की ऐसी निष्ठा देखी, देखा कि ये बालक मर जाएगा, माता पिता एक हफ्ते में आवेंगे। चौथे दिन जब देखा बालक पर उठा भी नहीं जा रहा है, ऐसे बड़ी मुश्किल से वहां तक पहुंचा है और ऐसे बैठ गया है। उसी समय परमात्मा उस पत्थर के अंदर प्रकट हुए, हाथ से कटोरा उठाया और दूध को पी लिया। नामदेव की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। फिर स्वयं भी आहार किया। नेक्स्ट डे अगले दिन फिर दूध रख दिया भगवान ने, फिर इसी प्रकार प्रकट होकर के दूध पिया। जब माता पिता वापस आए, उनको चिंता थी कहीं बालक भूल ना गया हो, और कहा बेटा क्या तुमने ठाकुर को भोग लगाया कि नहीं? तब नामदेव कहने लगे, मा, माता पिता मैं बालक था, मुझे पूरी क्रिया का पता नहीं था। परमात्मा ने तीन दिन तक दूध नहीं पिया, चौथे दिन दूध पिया और मैंने भी आहार नहीं किया, मैं भी मरने को हो गया था, मेरे भी श्वास प्राण निकलने वाले थे। तो मैंने अर्ज की, प्रभु मैं बालक हूं, मुझे ज्ञान नहीं, तो भगवान ने दूध पी लिया। अब वो माता पिता उस बालक के मुंह की तरफ देख रहे हैं, ये क्या कह रहा है।
माता पिता को ऐसा लगा कि ये झूठ बोला है और इसने ना दूध पिया, यो खेल खेलता रहा कितना बालकों में, और इसने सारा काम बिगाड़ दिया। तो कहने लगे बेटा सच बता दे, तेने भोग लगाया कि नहीं? एक माता पिता सही कह रहा हूं, 3 दिन तो भगवान ने बिल्कुल भोग नहीं लगाया और मेरे से कोई गलती बन गई होगी, मैं बालक था ना। चौथे दिन भगवान ने फिर दूध पिया, हाथ में कटोरा उठा के। तो वो कहने लगे ये झूठ बोल रहा है, बालक सा, इसने कुछ नहीं पिया क्योंकि भगवान दूध पीते कोई ना। कहने लगे अब हमारे सामने पिला के दिखा, नहीं तेरे डंडे मारेंगे। अब उन्हें सोची भाई अब, अब पटूंगा। उसने उसको मालूम था कि, कि भगवान कहीं पीछे की तरह ना पीवे और पिटाई तो होगी। फिर हाथ जोड़ के खड़े हो गए, हे भगवान ये भला तुम ही टालोगे मेरे सिर से, ये परमात्मा मेरे माता पिता को विश्वास नहीं होगा, आप जल दूध पान करियो मेरे प्रभु। अब नामदेव, नामदेव जी ने ऐसी प्रार्थना की, दूध रख के ठाकुर की मूर्ति के सामने, माता पिता के सामने ही ऐसे ही भगवान ने वो कटोरा उठाया और पूरे दूध के वो चढ़ चढ़ पी गया और फिर ज्यों की त्यों मूर्ति दर्शा दी। अब नामदेव के माता पिता फूले नहीं समा, गली गली में जाकर कह रहे हमारे बेटे के हाथ से भगवान ने दूध पी लिया, हमारे बेटे नामदेव ने भगवान को दूध पिला दिया, विट्ठल भगवान को। अब गांव के लोग कहने लगे ये झूठ बोलता है, ये अपने बच्चे की सूखी महिमा करता फिरता है, इसको दंड दो। पंचायत कर ली, चौपाड़ में नामदेव का माता पिता बुला लिए, नामदेव बुला लिया, भगवान विट्ठल की मूर्ति रख दी और दूध ला के रख दिया। तो पंचायती कहने, पंचायती कहने लगे, पंच कहने लगे, यदि नामदेव ने भगवान को दूध पिलाया और भगवान ने इसका दूध पिया है तो हमारे सामने यहाँ पंचायत में दूध पिला के दिखावे, नहीं तो तुमको यहाँ से देश निकाला, नगर निकाला दे देंगे, यहाँ से बाहर निकाल देंगे। नामदेव जी ने फिर प्रार्थना की, उसी प्रकार सभी पंचायत के सामने, पूरी नगरी के सामने उस पत्थर से पर-, प्रगट हुए प्रभु और दूध पी लिया।
पुण्यात्माओं, ये तत्व ज्ञान है। तो इतनी कथा सुना रखी थी रूपदास जी ने उस धर्मदास जी को। तो उसी आधार पर धर्मदास जी कह रहा है कि ये अचरज की बात कही तै मोसे लीला, नामा का पिया दूध पत्थर से करी करीला। कि नामदेव का भी तो दूध पत्थर उस पत्थर ने पिया, वो भगवान है पत्थर नहीं है। तो इसको सुलझाना है, इस तत्व ज्ञान को, तत्व ज्ञान से की दृष्टिकोण से इसको देखना है और इसका निष्कर्ष निकालते हैं। एक जगह प्रकरण आता है कि एक पाली था, पाली गवाला होता है, और पाली जो होता है वो बहुत दुखी हो लेता है। कोई गाय इधर भाग रही है, कोई गाय इधर भाग रही है, तो कोई खेती वाला किसान उसकी पिटाई कर रहा है, तो हमारी खेती करा चरा दी, तो वो बहुत दुखी रहता था। उसने एक दिन सत्संग सुन लिया, एक पंडित जी, एक गुरुजी सत्संग कर रहा था, विचार कर रहा था कि भगवान ऐसे सुख देता है, भगवान चीर बढ़ा देता है, भगवान ऐसा कर देता है, भगवान सब सुख दे देता है, सर्व सुखदाई है। तो पाली ने, ग्वाले ने सोचा कि पंडित जी पर एक भगवान ले लूं और वो मेरा साथी हो जाएगा, मैं विश्राम करूंगा और भगवान फिर सारी गौओं को घेरा करेगा और गौ चराया करेगा। अब सभी उस मंदिर से सत्संग सुनकर चले गए, पर वो पाली बैठा रहा। उस ग्वाले ने कहा, हे हे गुरुदेव मुझे भगवान दे दे, हे गुरुदेव मुझे भगवान दे दे, मैं बहुत दुखी हूँ, मेरी बहुत पिटाई होती है, मेरी भैंसें गायें इधर उधर किसी के खेतों में चली जाती हैं, मैं तंग हो लेता हूँ, मुझे भगवान दे दे। आप कह रहे थे ना भगवान सारे सुख देता है। और पंडित जी ने सोचा अच्छा बुद्धू पिल्ला पड़ा, अब इस तक कैसे पीछा छुटाऊं, क्यों पाली तो वो भी तो ऐसा होता है ना, जे उसने सीधा मना कर दे तो वो अगले दिन डले मार के जा उसके पत्थर मारे। तो पंडित जी ने कहा बेटा मैं भगवान बनाऊंगा दो चार दिन में, तो हफ्ते पीछे आइए। अका अच्छा गुरु जी। अब पाली ने जो दिन दिया था ब्राह्मण ने, वो दूसरे दिन पहुंच गया, गुरु जी मैंने भगवान दे दे, बहुत दुखी हो लिया।
उस पंडित जी ने क्या करा, एक भैंस का सींग टूटा पड़ा था, उसके ऊपर लाल कपड़े बांध के लपेट कर, धागा लाल लपेट के और रख रखा, नारियल सा बांध के, और कहा पाली ले बेटा ले जा, पर एक काम करिए, इस भगवान को डेली भोग लगाना है, पहले इसको खाना खिला के पीछे खाना है, ऐसा नहीं करेगा तो ये भगवान तुझे सुख नहीं देगा, ये भगवान जो है ना तुझे लाभ नहीं देगा। अब ठीक है गुरुदेव, जैसा आपकी आज्ञा होगी। अब पाली ने वहीं अपने एक जहां पशु बंधा करते उसके उसी पशुओं के जो स्थान था उसी में एक अलमारी थी बगैर खिड़की की, उसको साफ किया और साफ करके लीप लाप के वहां भगवान धर दिया, वो पंडित जी का दिया भैंस का सींग। अब उस उसको जो आहार मिलता था खाने के लिए उस पाली को, उस आहार को लेकर के उस भैंस के सींग के पास रख लिया और कहने लगा, हे भगवान भोजन खा लो, हे भगवान भोजन पा लो। ये वो भगवान की था तो मूर्ख बना रखा था उसको, नहीं खाया दूध, रोटी नहीं खाई, वो आहार नहीं किया। तो उस बालक ने भी, पाली ने भी नहीं किया। सोचा भाई मेरे से कोई त्रुटि होगी होगी। अगले दिन फिर नहा धो कर नेक्स्ट डे फिर रख दिया, वो उस दिन भी ना खाया, ना सुबह ना शाम, तो उस पाली ने भी नहीं खाया। ऐसे ही चौथे दिन जब पाली कति निढाल हो गया कि आज भगवान आप नहीं खाओगे तो ये दास भी नहीं खाएगा, बेशक मौत हो जा, आप, आप, आप मेरे साथ नहीं होगे तो मैं, मेरे को तो सारी उम्र का दुख हो गया, ये भैंसे चरानी गायें चरानी ये सूत में आती नहीं, मेरा इससे अच्छे मौत हो जाए वो बढ़िया। अब पूर्ण परमात्मा है हमारे साथी पुण्यात्मा, ये, ये है वो तत्व ज्ञान जो अब आपके हृदय में उतर जाएगा। मैं रोवत हूँ सृष्टि को, ये सृष्टि रोवे मोहे, गरीबदास इस योग वियोग को समझ न सकता कोई। गीता जी अध्याय नंबर पंद्रह के श्लोक सोलह और सत्रह में स्पष्ट किया है कि इस संसार में दो भगवान हैं, एक क्षर पुरुष ये ब्रह्म काल, एक अक्षर पुरुष ये परब्रह्म, और इन दोनों के ही लोकों में ये प्राणी सब नासवान है, ये स्वयं भी नासवान है, केवल जीवात्मा अमर है। सत्रहवें श्लोक में कहा है कि उत्तम पुरुष है तू अन्य परमात्मा इति उदाहरते। उत्तम पुरुष यानी वास्तव में पुरुषोत्तम कोई सत उत्तम भगवान तो इन दोनों से भी न्यारा है जिसको परमात्मा कहा जाता है।
और यह लोक त्रयम अविश्य विभर्ति अवय ईश्वर है, जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारण पोषण करता है, सबके किए कर्म का फल भी वही देता है। और निमत किसी जो भी जो जिसका पुजारी है निमत उसी को बना देता है। ये कबीर परमात्मा भगवान भक्ति की आस्था प्राणी में बनाए रखने के लिए जो भी जिस भी रूप में किसी देव को पूज रहा है, वो वर्तमान की पूजा तो उसकी एक अन्य की नहीं, एक नए पैसे की नहीं होती, लेकिन उसके पूर्व जन्म के जो पुण्य और भक्ति जो कभी परमात्मा के चरणों में उसने की हुई है, उसी के आधार से वो परमात्मा उस प्यारी आत्मा के प्राणों की रक्षा करने के लिए स्वयं ही कबीर देव प्रकट होते हैं। और वो जिसकी पूजा कर रहा है वो सोचता है कि मेरी मेरी मदद आज मेरे इसी भगवान ने की है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो ये जो पाली था ये पूर्व जन्म का ग्वाला था, पूर्व जन्म का कोई पुण्यकर्मी प्रभु का कबीर परमेश्वर का बच्चा था। अब वो शास्त्र विरुद्ध साधना उस अनाड़ी पंडित ने, गुरु ने पकड़ा दी और उस बच्चे की जान जाने को हुई तो परमात्मा स्वयं प्रकट हुए और सामने बैठ कर दूध पी करके अंतर्ध्यान हो गए। खाना खाया, खाना खा, अंतर्ध्यान नहीं हुए, खाना खाया और बोले बच्चा बोल के बात है, मैं बहुत बड़ा हो गया हूं। वो भैंस का सींग था वो खत्म कर दिया परमात्मा ने, अंतर्ध्यान कर दिया और स्वयं साकार रूप जो भी उनका स्वरूप है एक व्यक्ति रूप में प्रकट होकर वो खाना खाया और बच्चे को खिला दिया और कहने लगे भगवान बोल बच्चा अब क्या काम है तेरा? कि भगवान मेरे साथ हो ले और बहुत दुखी होता हूं मैं और मेरे पशुओं को घेरना तू। अच्छा बेटा कोई बात नहीं चल। अब लेकर पशुओं को चला गया। अब एक लाठी पकड़ा दी पाली ने भगवान को अपना लठ। अब कोई भी गाय भैंस इधर उधर जाती है किसी की खेती में तो परमात्मा एक सेकंड में उसके आगे खड़ा लठ लिए खड़ा दिखता है। उधर कोई जाती है तो वहां खड़ा दिखता है। अर्थात सभी क्रिया को बड़ी सुचारू रूप से करने लगा। अब उस पाली ने देखा भाई भगवान के तो चाला है, ये तो बहुत कमाल कमाल कर दिया इसने तो। और पाली लौट गया, लेट गया वृक्ष के नीचे चद्दर बिछा के, अकले भाई मौज कर दी भगवान जी सा सुना था उसा ही पाया। अब उसने सोची चल गुरु जी की जो है धन्यवाद करके आता हूँ।
अब वो मंदिर की तरफ चला और ब्राह्मण ने देख लिया। ब्राह्मण ने कहा गया पाड़ी, उसने सोचा कि आज यू तेरे डले मारेगा, क्योंकि उस वो तो बका रखा था। तो पंडित जी ने सोचे आज यू तेरे साथ झगड़ा करेगा और इसने वह खोल के देख लिया होगा, क्योंकि उसको मना कर दिया था कि इसको खोल के नहीं देखना। तो पंडित जी अपना करड़ा हाथ दिल करे बैठा था, कह दे के कहेगा दो गाल दे के चला जाएगा और क्या करेगा ये। जब चरणों में प्रणाम किया और कहा, हे गुरुजी, भगवान जो है ना, भगवान ने तीन दिन रोटी नहीं खाई और मैंने भी नहीं मैंने भी नहीं खाई, और चौथे दिन तो मेरे प्राण निकलने को हो गए। पता नहीं मेरे से क्या गलती बनी, पता नहीं क्या मुझे भगवान को भोग नहीं लगाना आया। चौथे दिन भगवान प्रगट हो गए, बड़े हो गए वो तो पूरे आदमी के मनुष्य जितने। वो पंडित जी देखे उसके मुंह का, नहीं यो आज भांग पी के तो नहीं आया है, क्या बोल रहा है। और भगवान ना सही पूरा सही काम कर रहे हैं, पूरा सुख दे दिया मेरे तथा सारे पशुओं को घेर लेता है। मैं थोड़ी देर देखा कि कहीं ये गड़बड़ तो नहीं कर देगा, पिटाई हो मेरी, तो भगवान तो बहुत ही अच्छी तरह पशुओं को घेरता है। अब पंडित जी ने सोची कि भाई वो बालक है, झूठ भी ना बोलता, इसकी बात कुछ ऐसी लग रही है, बोली भाली झूठ तो नहीं बोल रहा। कहने लगे बच्चा वो भगवान कहाँ है कि चाल दिखाऊं, खेत में वहां देख, वो वहां मेरे पशुओं को घेर रहा है, अब चल मुझे दिखा। वहां जाकर देखा पंडित जी ने तो लठ लठ दिखे, भगवान ना दिखाई दे, क्योंकि निर्भाग आदमी को थोड़ा दिखा कर, वो तो निरा बकाया कर था, मंदिर में बैठ कर दुनिया को ठग रहा था। तो उसने तो वो लठ लठ दिखे, लाठी लाठी, भगवान दिखाई नहीं दे रहा। तो पंडित जी कहता है कि कहाँ है बेटा भगवान? अके वो दिखता नहीं, वो सामने लाठी लिए खड़ा, वो कभी लाठी इधर जाती दिखा, कभी लाठी इधर आती दिखा। पंडित जी का पसीने आ गए, अकियो तो भाई कोई प्रेत परात दिखा है, कोई जंद सिद्ध कर लिया हो गया इसका। तो कहने लगे बेटा मुझे तो दिखाई नहीं देता। अगर नहीं दिखता देख यूं खड़ा उड़ जाके, वो तो ब्राह्मण पाली तो भगवान की बाह पकड़ रहा, यूं रहा भगवान, और उसने दिखा को नहीं, उसको लाठी लाठी दिखा और डंडा लिए भगवान खड़े थे। तब उस पाली ने कहा परमात्मा मेरे गुरुदेव को भी दर्शन दे दो। हैं। तो फिर उस अनाड़ी को भी दर्शन दिए। तब परमात्मा ने उस पांडे को कहा कि नालायक क्यों दुनिया को गुमराह करता है तू, अपने कर्म बना ले। उस दिन के बाद उस पांडे ने भी वह बकवाद करनी छोड़ दी और प्रभु ने उसको उपदेश दिया, उसका कल्याण करवाया। अब पुण्यात्माओं, अब यहाँ ये क्या कारण है कि ये पिछले जन्म की पुण्यात्माएं थी। जैसे टटीरी एक पक्षी था, पर टटीरी एक पक्षी है और उस टटीरी पक्षी वाले जो टटीरी वाले श्रेणी का एक, एक टटीरी थी, उसने महाभारत के युद्ध के दौरान कुरुक्षेत्र में अंडे उत्पन्न कर दिए, अंडे पैदा कर दिए। उधर से दोनों तरफ से सेनाएं इकट्ठी होगी और युद्ध का बिगुल बज गया। तब उस संतनी ने, उस टटीरी ने जो पूर्व जन्म की संतनी थी, अंतरात्मा से पुकार की, हे परमात्मा मेरे अंडों की, मेरे बच्चों की रक्षा करो। इंद्र का के हाथी का घंटाला टूट गया, बहुत बड़ा घंटा, अठासी हजार मन का बताया है, वो गिर गया वहां पर उन अंडों के ऊपर। पूरा महाभारत युद्ध समाप्त हो लिया, करोड़ों व्यक्ति मर गए, अग्निबाण चले, लेकिन वो अंडे नहीं खत्म हुए। तो वो न तो कोई पूजा वर्तमान में कर रही थी, ना कोई इष्ट न जाने थी। अंतर की पुकार व ममता बच्चों से की तरफ उसकी आत्मा की भाषा को भगवान समझता है। उस पूर्ण परमात्मा ने ही आकर के उस टटीरी के अंडों की भी रक्षा की थी। कहते हैं सो छल छिद्र मैं करूं अपने जन के काज, हिरण्यकशिपु जो मार दो मैं नरसिंह धरनू साज। तो ये जो कथाएं उनको रट्टा करा रखा था, रटा रखी थी कि नामदेव ने दूध पियाया, ऐसे महेश के सींग में भगवान पैदा हो गया है। और रविदास जी को भी ऐसे ही एक बार राजा ने परेशान किया था, तो उन्होंने भी पत्थर, क्योंकि पहले रविदास जी भी शास्त्र विरुद्ध साधना ही किया करते थे। परमात्मा कबीर जी के शरण में आने के बाद उन्होंने सत साधना स्वीकार की थी। तो उस राजा ने भी उनको जान से मारने के लिए धमकी दे दी थी कि या तो मेरे सामने दूध पिला के दिखा रैदास, नहीं तो तेरी गर्दन कलम कर दी जाएगी।
क्योंकि रविदास जी ने भी पहले दूध पिलाया था। रविदास जी के माता पिता ने भी जगजन को यही कह दिया था कि मेरे बेटे ने पत्थर के भगवान श्री कृष्ण जी को, ठाकर जी को दूध पिला दिया। तो रविदास जी की प्रार्थना से भी दूध पत्थर ने उस परमात्मा ने पिया था, पत्थर ने नहीं पिया था। परमात्मा प्रगट हुए, दूध पिया, अंतर्ध्यान हो गए थे। ऐसे नरसी जी जो थे वो भी मूर्ति पुजारी ही थे।